हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने Mehra EduTech यूट्यूब चैनल में। आज दोस्तों RBSE class 12वीं के बायोलॉजी पेपर का पूरा सॉल्यूशन लेके आए हैं, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। दोस्तों निश्चित रहिए आंसर की सौ परसेंट राइट है। अपने अपने क्वेश्चन का आंसर, अपने अपने क्वेश्चन का आंसर चेक कीजिए और अपने आंसर को मिलान कीजिए। स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। मनुष्य के अर्धसूत्राणु में गुणसूत्रों की संख्या होती है, यानी गुणसूत्र पूछ रहा है दोस्तों, इसमें तेईस आएगा, right answer B. Next question, निम्नलिखित में से परिपूर्ण पोषण पाया जाता है, इसका राइट आंसर होने वाला है दोस्तों ए चुकंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले का तीसरा, कौन से आनुवंशिक विकार में एक एक्स क्रोमोसोम्स का अभाव हो जाता है, लिंग क्रोमोसोम्स एक्सो हो जाते हैं, इसका राइट आंसर होगा दोस्तों द। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले का चौथा, फ्यूरिन नाइट्रोजन क्षार है, इसका राइट आंसर होने वाला है दोस्तों ए साइटोसिन। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले का पांचवा, हाथी पांव रोग का रोग कारक है, इसका राइट आंसर होगा दोस्तों स। नेक्स्ट, किसी कोशिका से पूर्ण पादप उत्पन्न होने की क्षमता कहलाती है, इसका राइट आंसर होने वाला है दोस्तों, यानी कि छठवें का राइट आंसर होगा द डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले का सातवां, कौन से ज्वर की पुष्टि विडाल परीक्षण से हो सकती है, इसका भी राइट आंसर द होगा दोस्तों, यानी टाइफाइड की पुष्टि विडाल परीक्षण से हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खाद्य श्रृंखला में हरे पादप का स्तर होता है, यानी कि आठवां, खाद्य श्रृंखला में हरे पादप का स्तर होता है, इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, यानी कि खाद्य श्रृंखला में हरे पादप का स्तर होता है, इसका राइट आंसर होने वाला है उत्पादक। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले का नौवां, कौन सा कौन सा प्रोटीन जीन क्राई कपास में मुकुल कृमि को नियंत्रण करता है, इसका राइट आंसर होगा दोस्तों द, यानी कि फर्स्ट ए सी और second A B. Next question, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो पे, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। एक ही नस्ल के पशुओं के मध्य जब प्रजनन होता है तो वह प्रजनन क्या कहलाता है, वह प्रजनन दोस्तों अंतः प्रजनन कहलाता है, अंतः प्रजनन। और दोस्तों इंग्लिश में बात करें तो इन ब्रीडिंग कहलाता है, इन ब्रीडिंग कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दूसरा, बीटी जीविस खालिस्तान जीवाणु से निर्मित होता है, इस इसका आंसर होने वाला है दोस्तों bacillus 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 थ्यूरी thuringiensis, bacillus thuringiensis. ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट, यदि एक वंशानुगत उत्परिवर्तन संख्या में उच्च आवृत्ति में मिलता है तो इसे डीएनए खालिस्तान कहते हैं। ठीक है दोस्तों, मतलब इसे डीएनए खालिस्तान कहते हैं। इसका राइट आंसर होने वाला है दोस्तों polymorphin, polymorphism, polymorphism. Next question, एक जाति के विलुप्त होने पर उस पर आधारित दूसरे जंतु व पादप जातियां भी अनिवार्य रूप से विलुप्त होने लगती हैं, यह कहलाता है, यह दोस्तों सह विलुप्त कहलाता है, सह विलुप्त, सह विलुप्त कहलाता है। इंग्लिश में बात करें तो को एक्सटिनेक्शन एक्सटिनेक्शन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक शब्द अथवा एक पंक्ति में देने हैं आपको। जैव प्रौद्योगिकी को परिभाषित कीजिए। माता से फर्स्ट ए उस अलील व पिता से आई अलील प्राप्त करने वाली संतति का रुधिर वर्ग कौन सा होगा? बायोपाइसी बायोपाइरेसी की परिभाषा लिखनी है। वर्णांधता में व्यक्ति कौन से वर्ण में विभेद नहीं कर पाता? सह प्रतिरक्षा सहज प्रतिरक्षा को परिभाषित करना है आपको। पांच, ये प्रत्येक क्वेश्चन दोस्तों एक नंबर के रहने वाले हैं। आनुवांशिक रूपांतरित जीव को परिभाषित कीजिए। समुद्र में जैव मात्रा के पिरामिड किस प्रकार के होते हैं? बाह्य स्थान संरक्षण क्या है? लघु उत्तरात्मक प्रश्न है दोस्तों, पचास शब्द में आपको आंसर देने को। ये प्रत्येक क्वेश्चन डेढ़ नंबर का रहने वाला है। किन्हीं तीन गर्भ निरोधक साधनों का नाम लिखिए। जीन यानी कि बायोलिस्टिक क्या है, इसका एक उपयोग भी समझाना है। मधुमक्खी पालन के कोई तीन महत्वपूर्ण बिंदु लिखने हैं। पशु प्रजनन क्या है, पशु प्रजनन के दो उद्देश्य समझाने हैं आपको। जनसंख्या में वृद्धि स्फोट का कारण बताना है और संहारक में फ्लोरिंग करने हेतु आवश्यक किसी एक विशेषता को समझाइए। चिकित्सा में जैव प्रौद्योगिकी किसी एक उपयोग को समझाना है। क्वेश्चन नंबर दसवें में, ये क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा, आनुवांशिकता रूपांतरित पौधे के उत्पादन में कोई दो लाभ लिखिए। किसी एक आनुवांशिक रूपांतरित पौधे का उदाहरण दीजिए। जैव विविधता की क्षति का एक कारण समझाना है। ऊर्जा पिरामिड सदैव खड़ी अवस्था में होते हैं, समझाइए। परजीवी जंतु की जैव उत्पादन में क्या भूमिका है? क्वेश्चन नंबर पंद्रह, जैव विविधता के जातीय क्षेत्र संबंध प्रतिरूप को परिभाषित कीजिए। ये प्रत्येक क्वेश्चन दोस्तों डेढ़ नंबर के रहेंगे। सेक्शन डी, सेक्शन डी के प्रत्येक क्वेश्चन तीन नंबर के रहेंगे। अलैंगिक जनन को परिभाषित कीजिए। पुष्पी पादपों में कायिक प्रवर्धन के दो उदाहरण भी लिखना है। ये दोस्तों सौ शब्दों में इनके आंसर देने हैं, या अथवा हम दूसरा ये भी कर सकते हैं, लैंगिक जनन को परिभाषित कीजिए और ऋतुस्राव चक्र को समझाना है। ठीक है दोस्तों, ये क्वेश्चन नंबर सत्रह ये भी तीन नंबर का रहने वाला है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर अट्ठारह भी तीन का है और सेक्शन डी वाले क्वेश्चन ये चार नंबर के हैं। ठीक है दोस्तों, उन्नीस बीस यानी कि दो क्वेश्चन है, ये प्रत्येक चार नंबर का रहने वाला है। क्वेश्चन नंबर बीस, अनुलेखन को परिभाषित कीजिए। डीएनए में अनुलेखन इकाई के भागों के नाम लिखिए और अनुलेखन इकाई का आरेखित चित्र सहित समझाना आपको। न्यूक्लियोटाइड के घटक लिखिए। द्विकुंडलिक डीएनए की संरचना की एक प्रमुख विशेषता लिखिए। द्विकुंडली डीएनए का नाम माकित चित्र बनाते हुए समझाइए। अगर दोस्तों कंप्लीट सॉल्यूशन चाहते हैं पेपर का तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे कंप्लीट सॉल्यूशन की पीडीएफ मिल जाएगी। और दोस्तों आगे आने वाली रिजल्ट से लेकर अपडेट या एग्जाम से लेकर अपडेट यहाँ पे मिलेंगी। तो चैनल को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों।